उधारण साथ, एक वृत की त्रिज्य 20 cm है, दो बराबर और समांतर जिवाओं के बीच की दूरी 24 cm है, जीवा की लंबाई ग्याद किजिए, दो बराबर और समांतर जिवाओं की बीच की दूरी 24 cm है, तब हम यह कह सकते हैं कि O M, जो है O N से बराबर है, इसे समीकरण एक देते हैं नाम, इसमें हमने प्रम्य प्रयोग किया है कि बराबर जिवाओं केंद से बराबर दूरी पर होती है, बराबर जिवा, बराबर जिवाओं केंदर से बराबर दूरी पर होती है, क्योंकि बराबर जिवाओं केंदर से बराबर दूरी पर होती है, तब हम लिख सकते हैं कि O M, बराबर O N, इसे हमने समीकरण एक नाम दिया, अब हम यह कह सकते हैं कि M N जो है, रिखाकंड जो M N की जो लंबाई है, O M, धन, O N है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं M N बराबर, क्योंकि दोनों का मान एक ही है, O M और O N बराबर है, और यह समीकरण हमारा एक है, तो हम O M के स्थान पर O M लिखेंगे, और O N के स्थान पर भी हम O M लिखेंगे, यह हमने एक से प्राप्त किया है, कि O N, O M के बराबर है, M N की जो लंबाई है, वो 24 है, प्रश्चनर में दिया गया है, कि जो दो जिवाएं हैं, उनके बीच की दोरी जो है, वो 24 सेंटिमिटर, तो M N जो है, वो दो जिवाएं के बीच की दोरी 24 सेंटिमिटर, बराबर O M और O M को जोड़ेंगे, तो दो गुना O M मिलेगा हमें, यह हमारा O है, O M, दो गुना O M, या O M का मान जो हो जाएगा, वो 24 बट्टा दो, दो का परक्षानतर होगा, तो 24 बट्टा दो, तो O M का मान 12 सेंटिमिटर हमने प्राप्त किया, अब O A जो है हमारी, हमारा जो की वृत की तरिज्जा है, और उस का मान, वृत की तरिज्जा का मान जो दियावा है, कि एक वृत की तरिज्जा 20 सेंटिमिटर है, तो O A बराबर हमने 20 सेंटिमिटर लिया, अब हम त्रिभुज O M में, त्रिभुज O M में पाइधागोरस प्रमे का प्रयोग करेंगे, तो O A जो है हमारा कर्ण का वर्ग बराबर, O M का वर्ग, लंब का वर्ग, धन, A M जो है हमारा अधार का वर्ग है, तो हमने यहाँ पे त्रिभुज O M में पाइधागोरस प्रमे का प्रयोग किया है, जहाँ पे O M हमारा कर्ण है, कर्ण का वर्ग बराबर, लंब का वर्ग, धन, अधार का वर्ग, अब कहीं हम O M के वर्ग को पक्षांतर करेंगे, तो हमें प्राप्त होंगा AM का वर्ग बराबर OA का वर्ग लिन OM का वर्ग यहां पर हमने OM के वर्ग का पक्षांतर किया है अब हमें ग्यात है कि OA का मान जो है 20 cm तो 20 का वर्ग हो गया और OM हमने ग्यात किया है 12 cm तो 12 का वर्ग अब 20 का जो वर्ग है 20 गुणित 20 जिसका मान 400 हो जाता है और 12 का वर्ग जो है 12 गुणित 12 144 होता है और जब हम 400 में 644 को घटाएंगे तो हमें 256 प्राप्त होता है अब कहीं AM का वर्ग का मान 256 है तो AM का मान जो होगा वो वर्ग मुल 256 होगा और वर्ग मुल 256 का जो मान होता है वहाँ 16 होता है क्योंकि 16 16 होता है तो हमने प्राप्त किया यह हमने ग्यात किया कि AM का मान 16 सेंटीमीटर है अतहाँ जीवा की लंबाई जीवा की जो लंबाई है यहाँ पर जीवा की लंबाई जो है वो AB है हमारी जीवा की लंबाई AB AB बराबर हमारा है दो गुणित AM होगा AB जो हमारा जीवा है उसकी लंबाई जो है दो गुणित AB है तो दो गुणित AB बराबर दो गुणित AM है और यहां दो और एम कमान हमारे पास 16 cm हमने ग्याद किया है उपर में और दो को 16 से जब हम उड़ा करेंगे तो 32 cm हमने जीवा की लंबाई ग्याद की इस तरह से हमने ग्याद किया कि जीवा की जो लंबाई ये भी है वह 32 cm है या इस उधारण का हल होगा झाल झाल झाल